ओम शांति। भ्रुकुटी सिंहासन पर विराजमान होकर मैं आत्मा राजा मन, बुद्धि, संस्कारों, नजरों पर, श्वासों पर, इन कानों पर, इस मुख पर, इन हाथों पर अपना आधिपत्य जमा कर बैठी हूँ। जब सर्व कर्मेंद्रियां सूक्ष्म और स्थूल हमारे नियंत्रण में होती हैं तो सर्व कार्य स्वतः सिद्ध होने लगते हैं। परंतु ये स्थिति केवल योग के समय नहीं, अपितु सदा बरकरार रहे, आत्मा स्वराज्य अधिकारी बन जाए, उसके लिए बाबा हमें सर्वशक्तियां देते हैं, मास्टर सर्वशक्तिमान बनाते हैं। तो इसका अभ्यास कैसे करना है और क्यों हम इस स्थिति को बरकरार नहीं रख पाते, इसको गहराई से हम आज बाबा की अव्यक्त वाणी द्वारा समझेंगे और अपनी अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर बाबा की एक एक बात को, एक एक वाक्य को भीतर तक समाएंगे और परिवर्तन लाएंगे। हम्म? तो सभी स्थित हो गए अपनी अव्यक्त स्थिति में, अव्यक्त बाप दादा के सामने। तो अभी सुनते हैं बाबा की मीठी मुरली। आज है 8 अक्टूबर 2023। अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज कोर्स के 9 जनवरी 1996 के महावाक्य। बालक सो मालिकपन के नशे में रहने के लिए मन का राजा बनो।
आज विश्व के मालिक बाप अपने चारों ओर के मालिक सो बालक बच्चों को देख रहे हैं। तो बिल्कुल स्थित हो जाएं जैसे बाबा हम सबको देख रहे हैं। बालक भी हो तो मालिक भी हो। विश्व के मालिक भविष्य में बनेंगे, लेकिन बाप के सर्व खजानों के मालिक अभी हो। विश्व राज्य अधिकारी भविष्य में बनेंगे, लेकिन स्वराज्य अधिकारी अभी हो। इसलिए बालक भी हो और मालिक भी हो। विश्व राज्य अधिकारी भविष्य में बनेंगे, लेकिन स्वराज्य अधिकारी अभी हो। इसलिए बालक भी हो और मालिक भी हो। दोनों होना बालकपन का नशा सदा रहता ही है। बाबा के बच्चे हैं, ये तो याद रहता है। बाप दादा ने देखा कि बालकपन का नशा चाहे मर्ज रूप में चाहे मर्ज रूप में मेजॉरिटी को रहता है, क्योंकि अगर याद में बैठते हो तो भी क्या याद रहता है? बाबा। हम्म, तो बाबा ये सोचना व कहना, बच्चा है तब बाबा कहते हैं, और जो सच्चे सेवाधारी हैं उनके मुख से बार बार क्या निकलता है? क्या निकलता है? बाबा ने ये कहा, बाबा ये कहते हैं। सारे दिन में चेक करो कि कितने बारी बाबा बाबा शब्द सेवा में कहते रहते हो। हम्म, लेकिन दो प्रकार से बाबा शब्द कहने वाले हैं। हम्म, एक है दिल से बाबा कहने वाले और दूसरे हैं नॉलेज के दिमाग से कहने वाले। जो दिल से बाबा कहते हैं उनको सदा सहज दिल में बाबा द्वारा प्रत्यक्ष प्राप्ति, क्या है वो प्राप्ति? खुशी और शक्ति मिलती है, मिलती है सबको।
जिनको मिलती है वो दिल से बाबा कहते हैं, और जो सिर्फ दिमाग अच्छा होने के कारण, नॉलेज के प्रमाण, नॉलेज के प्रमाण भी समझ जाते हैं ना, हम आत्मा है, वो परम आत्मा है, तो नॉलेज के प्रमाण बाबा बाबा शब्द कहते हैं, उन्हों को उस समय बोलने में अपने को भी खुशी होती और सुनने वालों को भी उस समय तक खुशी होती। जब तक सुन रहे हैं तब तक खुशी होती, अच्छा लगता। लेकिन सदा काल के लिए दिल में खुशी और शक्ति दोनों हो, वो सदा नहीं रहती, कभी रहती कभी नहीं। क्यों? दिल से बाबा नहीं कहा। तो जब बाबा बोलो ना तो खुद से पूछना, दिल से कह रहे हैं या दिमाग से कह रहे हैं। तो बाप दादा ने देखा कि बालकपन का निश्चय सभी को है, नशा कभी है कभी नहीं है। बाबा के हैं ये निश्चय, इसमें मेजॉरिटी ठीक है। बालक तो हो ही, लेकिन सिर्फ बालक नहीं हो, हुँ? बालक सो मालिक हो, डबल है। तो मालिकपन एक स्वराज्य अधिकारी मालिक, स्वराज्य अधिकारी, पूरी कंट्रोलिंग रूलिंग पावर अपनी कर्मेंद्रियों पर। और दूसरा बाप के सर्व खजानों के मालिक, क्योंकि सर्व खजानों को अपना बनाते हो, मेरा वर्षा है। हम्म, दाता बाप है, लेकिन बाप ने दिया कि आप वर्षे के मालिक हो। हम्म, मैंने कहा कि दाता बाप है, लेकिन बाप ने दिया कि आप वर्षे के मालिक हो, तो यह वर्षा सबको मिला है, किसको कम किसको ज़्यादा तो नहीं मिला है, सबको एक जैसा मिला है। हम्म, सबको एक जैसा मिला है ना? या किसको एक करोड़ मिला है और किसको दस करोड़? हम्म, ऐसे तो नहीं है ना। बाबा तो सूर्य की तरह है, सबको बराबर दे रहे हैं। कोई खिड़की बंद कर ले तो बाबा का तो कोई कसूर नहीं है ना, बाबा तो सबको बराबर दे रहे हैं, क्योंकि बाप के खजाने बेहद के हैं। कितने भी बच्चे हों, लेकिन बाप के खजाने बांटने से कम होने वाले नहीं हैं, अखुट है खजाना।
खुला और संपन्न भंडार है, इसलिए बाप किसको कम क्यों देवे? हम्म? जब है ही बच्चों के लिए तो किसको ज्यादा किसको कम क्यों दें? हम्म? तो एक बाप के वर्षे के अधिकारी मालिक और दूसरा स्वराज्य के मालिक। तो स्वराज्य मिला है, बाबा के वर्षा तो सबको बराबर मिला है, स्वराज्य मिला है। हम्म? दोनों के मालिक हो, हम्म? पक्का है ना? तो मालिक होकर कितना समय चलते हो? कहते भी हो कि स्वराज्य हमारा बर्थ राइट है, कहते हो ना, यह महारथियों का बर्थ राइट है, सबका बर्थ राइट है ना, केवल महारथियों का बर्थ राइट तो नहीं है, हमारा थोड़ा है। हम्म? स्वराज्य का अधिकार सभी को मिला है कि थोड़ा-थोड़ा मिला है? इस पर पूरा पक्का रहना। तो चेक करो क्या कि स्व की सर्व कर्मेंद्रियां ऑर्डर प्रमाण है। चेक करो कर्मेंद्रियां आप स्वराज्य अधिकारी बच्चों के कर्मचारी हैं ना, मालिक तो नहीं है। चेक करना, कर्मेंद्रियों के वश तो नहीं हो जाते, जबान के वश, कानों के वश, आँखों के वश, मन के वश। हम्म? आप मालिक हो ये ठीक है कि कर्मचारी मालिक हैं और आप कर्मचारी बन जाते हो। तो बाप दादा ने देखा कि बच्चों की स्थिति में सबसे ज्यादा जो मालिकपन भुलाने वाला है वह समय प्रति समय राजा से अपने वश में करने वाला है। हम्म, राजा से परवश बना देता है। वो कौन है? वो है मन। इसलिए बाप का मंत्र भी है। क्या है मंत्र? मन मना भव, तन मना भव, धन मना भव या बुद्धि मना भव नहीं है, मन मना भव है। तो मन अपना प्रभाव डाल देता है। होता है ऐसे, मन के वश में आ जाते हैं। देखो, कोई भी छोटी सी व्यर्थ बात व व्यर्थ वातावरण व व्यर्थ दृश्य, सबका प्रभाव पहले किस पर पड़ता है? किस पर पड़ता है? मन पर प्रभाव पड़ता है ना, फिर बुद्धि उसको सहयोग देती है।
मन और बुद्धि अगर उसी प्रकार, हम्म, बाबा को बहुत गहराई से समझा रहे हैं बाबा हमें, अगर उसी प्रकार चलती रहती तो संस्कार बन जाता है। अभी भी अपने को चेक करो तो मेरा जो व्यर्थ संस्कार है वो बना कैसे। खुद को गहराई से चेक करें कि हमारी जो भी पुरानी ऐसी आदतें हैं जो अच्छी नहीं है वो कैसे बनी, कैसे ये पुराने, कैसे ये व्यर्थ संस्कार बने। मानो किसी का संस्कार छोटी सी बात में, सेकंड में मन में फीलिंग आने का बन गया है। हम्म, कहीं बहुत सेंसिटिव होते हैं ना, तो ये संस्कार बना कैसे? फिर कहते हैं चाहते नहीं हैं, सोचते भी हैं, लेकिन हो जाता है। इसको कहा जाता है संस्कार वश। कोई का थोड़े टाइम में मन मायूस हो जाता, थोड़ा सा देखा, हम्म, सुना और मन मायूस हो गया। फिर अगर कोई पूछेगा तो क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? कहेंगे नहीं कोई बात नहीं, ये मेरे संस्कार हैं, हम्म, ठीक हो जाएगा, संस्कार है। लेकिन बना कैसे? इम्पॉर्टेंट बात, बना कैसे? मन और बुद्धि के आधार से संस्कार बन गया। सदा तो नहीं था ना, पर मन और बुद्धि के आधार से बन गया। फिर भिन्न भिन्न संस्कार हैं जो ब्राह्मण संस्कार नहीं है। बाप दादा तो सोचते हैं कि कहलाने में तो किसी से भी पूछेंगे कि आप कौन हो, तो क्या कहेंगे? हम्म, ब्रह्मा कुमारी या ब्रह्मा कुमार है। तो ब्रह्मा के बच्चे क्या हुए? ब्राह्मण। लेकिन जब व्यर्थ संस्कार के वश हो जाते हो, हम्म, तो क्या उस समय ब्रह्मा कुमार ब्राह्मण हो या क्षत्रिय हो? युद्ध करने लग जाते हैं। उस समय कौन हो? यदि अपने से युद्ध करते हो, ये नहीं ये नहीं, तो ब्राह्मण हो या क्षत्रिय हो, कौन है? कई बच्चे कहते हैं दो दिन से मेरे मन में खुशी गुम हो गई, हम्म, पता नहीं क्यों। वैसे तो अंदर समझते हैं, लेकिन बाहर से कहते हैं पता नहीं क्यों।
लेकिन वो दिन ब्राह्मण है या क्षत्रिय है? हम्म? जिसकी खुशी गुम हो जाए वो ब्राह्मण है, ब्राह्मण है। तो क्या कभी क्षत्रिय बनते हो, कभी ब्राह्मण बनते हो? सभी ने कहा ना मालिक है, लेकिन उस समय क्या है? उस समय क्या है? मालिक है या परवश है? तो बाप दादा ने देखा कि मालिकपन को हिलाने वाला विशेष कौन है? मन है। और आप स्वराज्य अधिकारी राजा हो। मन आपका मंत्री है या मन मालिक है? हम्म, आप मंत्री हो, कौन क्या है? हम्म, आप राजा हो ना, मन तो राजा नहीं है, मंत्री है, सहयोगी है। तो मन का मालिकपन ये सदा हो, तब कहेंगे कि स्वराज्य अधिकारी। तो किसको कंट्रोल करना है? मन को। नहीं तो कभी अधिकारी कभी अधीन। इसका कारण क्या है? क्यों नहीं परिवर्तन होता? क्या कारण है? जब समझते भी हो फिर भी संस्कार के वश हो जाते हो। इसलिए पहले मन को कंट्रोल करो। कहते हो राजा है, लेकिन राजा का अर्थ है जिसमें रूलिंग पावर हो। अगर नाम राजा हो और रूलिंग पावर नहीं तो उसका क्या हाल होगा? हम्म, नाम तो राजा है पर रूल ही नहीं कर रहा है, रूलिंग पावर ही नहीं है, तो राजा होगा? उसका राज्य चलेगा? नहीं चलेगा। तो रूलिंग पावर कितने परसेंटेज में आई है ये चेक करो। हम्म, अंदर ही अंदर खुद की चेकिंग करो। एक गलती बहुत करते हो, उसके कारण भी संस्कार के ऊपर विजय नहीं प्राप्त कर सकते। बहुत टाइम लगता है। समझते हैं कल से नहीं करेंगे, लेकिन जब कल होता है तो आज से कल की बात बड़ी हो जाती है। हम्म, कई बार हम खुद से प्रॉमिस करते हैं, बाबा से प्रॉमिस करते हैं कल से नहीं करेंगे, पर जब कल आता है तो और बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो कहते हैं कल छोटी बात थी ना, आज तो बहुत बड़ी बात थी। तो बड़ी बात होने के कारण थोड़ा हो गया, फिर ठीक कर लेंगे।
ये बड़ों को व अपने दिल को दिलासा देते हो और ये दिलासा देते हुए चलते हो, लेकिन ये दिलासा नहीं है। खुद को भी दिलासा देते हैं, बड़ों को भी दिलासा देते हैं, परंतु बाबा कहते हैं ये दिलासा नहीं है, ये धोखा है। उस समय थोड़े समय के लिए अपने को या दूसरों को दिलासा देना, बस अभी ठीक हो जाएंगे, लेकिन ये स्वयं को धोखा देने की आदत पक्की करते जाते हो। एक बारी धोखा दिया, फिर दोबारा, फिर तिबारा, फिर आदत पक्की हो जाती है। जो उस समय पता नहीं पड़ता, लेकिन जब प्रैक्टिकल में धोखा मिलता है तभी समझते हैं कि हाँ, ये धोखा ही है। तो भूल क्या करते हो? जब बड़े या छोटे एक दो को शिक्षा देते हैं तो क्या कहते हो? हम्म, ये मेरा स्वभाव है, मेरा संस्कार है। कोई का फीलिंग का, कोई का किनारा करने का, कोई का बार-बार पर चिंतन करने का, कोई का पर चिंतन सुनने का, भिन्न भिन्न है। उसको तो आप बाप से भी ज्यादा जानते हो। हम्म? लेकिन बाप दादा कहते हैं कि जिसको आपने मेरा संस्कार कहा वो मेरा है। मेरा है किसका है? सबने क्या कहा होगा? रावण का। तो मेरा क्यों कहा? ये तो कभी नहीं कहते हो कि ये रावण के संस्कार हैं, कहते हो मेरे संस्कार हैं। तो ये मेरा शब्द यही पुरुषार्थ में ढीला करता है। ये रावण की चीज अंदर छिपाकर क्यों रखी है? लोग तो रावण को मारने के बाद क्या करते हैं? जलाते हैं। जलाने के बाद जो भी कुछ बचता है वो भी पानी में डाल देते हैं। और आपने क्या कर रखा है? मेरा बनाकर रख दिया है। तो जहां रावण की चीज होगी वहां अशुद्ध के साथ शुद्ध संस्कार इकट्ठे रहेंगे क्या? हम्म, शुद्ध के साथ अशुद्ध इकट्ठे रहेंगे? और राज्य किसका है? अशुद्ध का। शुद्ध का तो नहीं है ना। इस समय दुनिया में अशुद्ध का ही राज्य है और आपने अशुद्धता अंदर छिपा कर रखी है। तो राज्य है अशुद्ध का और अशुद्ध चीज अपने पास संभाल कर रख दी है।
जैसे सोना या हीरा संभाल के रखा हो। कैसे रखिए संभाल के? जैसे सोना या हीरा कोई कीमती चीज संभाल कर रखी हो। इसलिए अशुद्ध और शुद्ध दोनों की युद्ध चलती रहती है। तो बार-बार ब्राह्मण से क्षत्रिय बन जाते हैं। क्या होता है हमारे भीतर, बाबा ने बहुत गहराई से स्पष्ट करके हमें बता दिया है। क्या करना है, क्या बचना है, किससे बचना है, ये भी बाबा ने बता दिया है। मेरा संस्कार क्या है? जो बाप का संस्कार है विशेष है ही विश्व कल्याणकारी, शुभ चिंतनधारी। कौन सा संस्कार है हमारा? विश्व कल्याणकारी, शुभ चिंतनधारी, सबके प्रति शुभ भावना, शुभ कामनाधारी। ये हैं ओरिजिनल मेरे संस्कार, बाकी मेरे नहीं हैं। और यही अशुद्धि जो अंदर छिपी हुई है ना, वो संपूर्ण शुद्ध बनने में विघ्न डालती है। यह अशुद्धि संपूर्ण शुद्ध बनने में विघ्न डाल रही है। तो जो बनना चाहते हो, लक्ष्य रखते हो, लेकिन प्रैक्टिकल में फर्क पड़ जाता है। मेजॉरिटी ने सोचा है, कईयों ने तो अपना संकल्प किया भी, लिखा भी कि इस डायमंड जुबली में बाप समान डायमंड बनना ही है। ये संकल्प है या सोचना है? सोचना हो तो सोच लो, हम्म, लेकिन नंबर पीछे मिलेगा। अगर सोचते रह जाएंगे तो नंबर पीछे मिलेगा। कहावत भी है कि जो करेगा वो पाएगा। ये तो नहीं है ना कि जो सोचेगा वो पाएगा। हाँ, तो संकल्प बहुत अच्छा करते हो, बाप दादा भी पढ़ करके सुन करके खुश होते हैं, लेकिन ये रावण की चीज़ जो छिपा कर रखी है, हम्म, ये रावण की चीज़ जो छिपा कर रखी है ना, वो मन का मालिक बनने नहीं देती। मेरी आदत है, मेरा स्वभाव है, मेरा संस्कार है, मेरी नेचर है, ये सब रावण की जायदाद साथ में दिल में रख दी है। तो दिलाराम कहाँ बैठेगा? दुनिया में भी ईश्वर की मूर्ति, भगवान की मूर्ति रखते हैं, देवी देवताओं की मूर्ति रखते हैं, तो पहले स्थान को साफ करते हैं। और हमने दिल में रावण की चीज़, अशुद्ध चीज़ संभाल के रखी है, तो बाबा बैठेगा दिल में? हम्म, ना, तो दिलाराम कहाँ बैठेगा? रावण के वर्षे के ऊपर बैठे क्या? तो अभी इसको मिटाओ। जब मेरा शब्द बोलते हो तो याद करो मेरा स्वभाव या मेरी नेचर क्या है। और मन को दुनिया वाले भी कहते हैं ये घोड़ा है, बहुत भागता है और तेज भागता है, लेकिन आपका मन भागना चाहिए। हम्म, तो, तो दुनिया वाले कहते हैं हमारा मन भागना चाहिए। आपको श्रीमत का लगाम मजबूत है। अगर लगाम ठीक है, यानी श्रीमत पर पूरा चलते हैं, तो कुछ भी हलचल नहीं हो सकती। लेकिन करते क्या हो? हम्म, बाप दादा तो देखते रहते हैं ना, तो हंसी भी आती है। जैसे सवारी को चला रहे हो, लगाम हाथ में है, लेकिन अगर चलते चलते लगाम पकड़ने वाले की बुद्धि या मन कोई साइट सीन की तरफ लग गई तो क्या होगा? क्या होगा? लगाम ढीला होगा। और लगाम ढीला होने से मन चंचलता जरूर करेगा। तो श्रीमत का लगाम सदा अपने अंदर स्मृति में रखो। बाबा की श्रीमत क्या है, बाबा की आज्ञा क्या है ना, ये हमेशा बुद्धि में रहे, स्मृति में रहकर हमेशा हर कार्य करो, है ना। जब भी कोई बात हो, मन चंचल हो, तो श्रीमत का लगाम टाइट करो, तो यही स्क्रू ढीला हो जाता है, फिर कुछ नहीं होगा, फिर मंजिल पर पहुंच जाएंगे। तो श्रीमत हर कदम के लिए है, हर संकल्प के लिए है, है ना, हर कदम के लिए है। श्रीमत सिर्फ ब्रह्मचारी बनो ये नहीं है, हर कर्म के लिए श्रीमत है। चलना, खाना, पीना, सुनना, सुनाना, सबकी श्रीमत है। है कि नहीं है? मानो आप पर चिंतन कर रहे हो तो क्या ये श्रीमत है? श्रीमत को ढीला किया तो मन को चांस मिलता है चंचल बनने का। थोड़ा भी ढीला किया ना तो मन चंचल हो जाता है, फिर उसको आदत पड़ जाती है। तो आदत डालने वाला कौन? किसने डाली है आदत? आप ही हो ना। श्रीमत की लगाम को ढीला कर दिया तो मन चंचल हो गया। तो पहले मन का राजा बनो।
चेक करो, अंदर ही अंदर ये मंत्री अपना राज्य तो नहीं स्थापन कर रहे हैं। हम्म? जैसे आजकल के राज्य में अलग ग्रुप बना करके और पावर में आ जाते हैं, हम्म? और पहले वालों को हिलाने की कोशिश करते हैं। तो ये मन भी ऐसा करता है, जो पहले वाले होते हैं ना, जो राजा है उसको हिलाने की कोशिश करते हैं, ये मन भी ऐसे ही करता है, वो आत्मा को हिलाता है, बुद्धि को भी अपना बना लेता है, मुख को, कान को, सबको अपना बना लेता है, फिर सभी मन के अकॉर्डिंग कार्य करने लगते हैं। तो रोज चेक करो, समाचार पूछो, हे मन मंत्री तुमने क्या किया, कहाँ धोखा तो नहीं दिया, कहाँ अंदर ही अंदर ग्रुप बना देवे और आपको राजा के बजाय गुलाम बना दे। तो ऐसा ना हो, याद रखना, इस बात पर पूरा अटेंशन देना, रोज अपनी चेकिंग करना। देखो ब्रह्मा बाप आदि में रोज ये दरबार लगाते थे जिसमें सभी सहयोगी साथियों से समाचार पूछते। ये रोज की ब्रह्मा बाप की आदि की दिनचर्या है। सुना है ना बाबा की डायरी में ना, कई बारी आती भी है, व्हाट्सएप पर भी आती है, कहीं उन्हें पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा कि बाबा कैसे हम्म, अपनी रोज़ सभी मन मंत्रियों से, सभी कर्मचारियों से दरबार लगाकर पूछते थे। तो ब्रह्मा बाप ने भी मेहनत की है ना, अटेंशन रखा, तब स्वराज्य अधिकारी सो विश्व के राज्य अधिकारी बने। तो पहले स्वराज्य अधिकारी। शिव बाप तो है ही निराकार, लेकिन ब्रह्मा बाप ने तो आपके समान सारी जीवन पुरुषार्थ से प्रारब्ध प्राप्त की। तो ब्रह्मा बाप को फॉलो करो। ये मन बहुत चंचल है और बहुत क्विक है, एक सेकंड में आपको सारा फौरन घुमाकर आ सकता है। तो क्या सुना, बालक सो मालिक। ऐसे नहीं खुश रहना, बालक तो बन गए, वर्षा तो मिल गया, लेकिन अगर वर्षे के मालिक नहीं बने तो बालकपन क्या हुआ? हम्म? बालक का अर्थ ही है मालिक, लेकिन स्वराज्य के भी मालिक बनो।
सिर्फ वर्षे को देख करके खुश नहीं हो, स्वराज्य अधिकारी बनो। इतनी छोटी सी आंख बिंदी है, वो भी धोखा दे देती है। हम्म? तो मालिक नहीं हुए तभी धोखा देती है। हम्म? तो बाप दादा सभी बच्चों को स्वराज्य अधिकारी राजा देखना चाहते हैं। अधिकारी अधीन नहीं रहेगा। जो अधिकारी है वो अधीन नहीं रहेगा। समझा? क्या बनेंगे? बालक सो मालिक। रावण की चीज को तो यहाँ हॉल में ही छोड़ कर जाना। छोड़कर जाएंगे सभी मधुबन में। हम्म? ये तपस्या का स्थान है ना, तो तपस्या को अग्नि कहा जाता है, तो अग्नि में खत्म हो जाएगा। ठीक है ना? बाप दादा ने देखा कि बच्चों का रावण से अभी भी प्यार है। हम्म? दिल से चाहते नहीं हैं, लेकिन रह गया है। अभी इसको खत्म करो। टीचर्स क्या करेंगी? यहीं छोड़कर जाएंगी या ट्रेन में फेंकेंगी? हम्म? क्योंकि तिरसठ जन्मों की पुरानी चीज़ है तो थोड़ी तो प्रीत है। कोई चीज़ खराब भी हो, बहुत टाइम तक साथ रहे तो फिर उससे भी मोह हो जाता है। तो ये तो तिरसठ जन्मों की पुरानी चीज़ है। पांडव क्या करेंगे? यहीं छोड़कर जाएंगे या नीचे आबू रोड पर छोड़ेंगे? यहीं छोड़कर जाना। हम्म? छोड़ने के लिए तैयार हो? ढीला ढाला हाँ कर रहे हो। हम्म? बाप दादा रोज कोई ना कोई बच्चों की बातें चेक करता है। आप भी चेक करेंगे तब तो चेंज होंगे ना। अच्छा, ये चांस तो एक्स्ट्रा चांस मिला है। ये भी नयों को या पुरानों को अचानक ही लॉटरी मिली है, तो अचानक ही लॉटरी का महत्व होता है। तो इस लॉटरी को सदा प्रैक्टिकल कर्म में लाते हुए, जो बाबा ने हमें श्रीमत दी है, इसे प्रैक्टिकल कर्म में लाते हुए बढ़ाते रहना। जितना स्वयं प्रति या औरों प्रति कार्य में लगाएंगे उतना बढ़ता रहेगा। तो बढ़ाते रहना, ये लॉटरी का दिन भूलना नहीं, याद रखना।
चारों ओर के बालक सो मालिक, डबल अधिकार लेने वाले श्रेष्ठ आत्माएं सदा स्वराज्य अधिकारी बन अपना राज्य चलाने वाले भाग्यवान आत्माएं सदा बाप के संस्कार सो मेरे संस्कार, इस विधि से सेवा में आगे बढ़ने वाले श्रेष्ठ सेवाधारी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
मीठे मीठे सर्व से एबल आज्ञाकारी बच्चों पर माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। वरदान है ब्राह्मण जीवन में खुशी के वरदान को सदा कायम रखने वाले महान आत्मा भव। कैसे बनेंगे महान आत्मा? जब ब्राह्मण जीवन में खुशी के वरदान को सदा कायम रखेंगे। ब्राह्मण जीवन में खुशी ही जन्म सिद्ध अधिकार है। क्यों? सदा बाबा हमें सर्व प्राप्तियों से भरपूर करते हैं। सदा खुश रहना ही महानता है। जो इस खुशी के वरदान को कायम रखते हैं वही महान है। तो खुशी को कभी खोना नहीं। समस्या तो आएगी और जाएगी, लेकिन खुशी नहीं जाए, क्योंकि समस्या परिस्थिति है, दूसरे के तरफ से आई है, वह तो आएगी जाएगी। खुशी अपनी चीज है, अपनी चीज को सदा साथ रखते हैं। इसलिए चाहे शरीर भी चला जाए, हम्म, लेकिन खुशी नहीं जाए। खुशी से शरीर भी जाएगा तो बढ़िया और नया मिलेगा, है ना। स्लोगन है बाप दादा के दिल की मुबारक लेनी है, तो क्या करेंगे? तो अनेक बातों को न देख अथक सेवा पर उपस्थित रहो। बातों को नहीं देखो, बाबा की सेवा अथक रूप से करते रहो, ठीक है ना। तो आज सभी क्या होमवर्क करेंगे?
राजा बनकर अपनी सर्व कर्मेंद्रियों की, सूक्ष्म और स्थूल कर्मेंद्रियों की दरबार लगाएंगे, बिल्कुल जैसे ब्रह्मा बाबा ने दरबार लगाई। रात को भी दरबार लगाएंगे और दिन में भी जब टाइम मिले चेक करेंगे, मन मंत्री धोखा तो नहीं दे रहा, हम्म? कहीं आंखें, कहीं मुख, कहीं कान धोखा तो नहीं दे रहे। इन पुराने संस्कारों को खत्म करने के लिए ये नहीं कहेंगे कि मेरे संस्कार, मेरा स्वभाव, इस रावण की चीज़ को अपना नहीं बनाना है। मेरा बाबा और मैं बाबा की बच्ची आत्मा, ये याद रखना है। तो ब्राह्मण संस्कारों को इमर्ज करेंगे, रावण के संस्कारों को खत्म करेंगे, दरबार लगाएंगे। सभी करेंगे ना? हम्म, सब करेंगे। बहुत अच्छा। अच्छा, ओम शांति।
दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा। दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा। दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा। साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, निभाए वो पूरा वादा। दिल से, दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा।
सारे झमेले मिट जाएंगे, पल में बखेरे टल जाएंगे। सारे झमेले मिट जाएंगे, पल में बखेरे टल जाएंगे। हो जा समर्पण कर दे अर्पण, राहों में सितारे भर जाएंगे। उससे रहो सीधा सादा, उससे रहो सीधा सादा।
दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा।
साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, निभाए वो पूरा वादा। दिल से,
दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा।
कर्म में अपने हाथ दिए जा, मन में प्रभु को याद किए जा। कर्म में अपने हाथ दिए जा, मन में प्रभु को याद किए जा। चुप के चुप के धीरे धीरे दिल में उससे बात किए जा।
मुख से कहो ना कुछ ज्यादा, मुख से कहो ना कुछ ज्यादा।
दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा।
साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, साथ निभाएगा हाथ बटाएगा, निभाए वो पूरा वादा। दिल से,
दिल से कहो मेरा बाबा, प्यार से कहो मेरा बाबा।